ये हमने एक बारह वोल्ट रिले ले लिया और इस पर एक फोर थ्री टू, ये देखिए, एक आई सी है फोर थ्री वन। इसका मैं एक कैथोड पिन जो है first last third number pin, वो मैं इस पर लगा दिया। अब इस पर आप देखिए दूसरे, मैं ये दो रेजिस्टेंस ले लूँगा, एक फोर सेवेंटी ओम्स का है और एक टू पॉइंट टू के का है। तो अब मैं इसमें, आप देख रहे हो, मैं इसके साथ लगाऊँगा ये वाली पिन जो है। तो अभी आप देखिए, मैं इस देखिए कॉमन और एक ये, इनको मैंने एक साथ शॉर्ट कर लिया। इसमें 2.2 के का एक रजिस्टर लगा दिया है फ़र्स्ट वाले आईसी पे। आप देखो, फ़र्स्ट वाले आईसी पे मैंने लगा दिया। अब इसमें एक 470 ओम के रजिस्टर जोड़ेंगे, अभी दिखाते हैं आपको। मैंने एक 470 ओम का रजिस्टर लिया और यहाँ से इसको यहाँ पे लिया और इसके एक वायर को मैंने बीच में, बीच वाले आईसी से कनेक्ट कर दिया। अब देखिए, आप इसके जैसे जैसे मैंने किया हूँ वैसे आप देखो वैसे ही बना लोगे आप। ये देखिए, अब मैं नेक्स्ट स्टेप दिखाता हूँ आपको। अब मैंने दो एलईडी ले लिए, एक एक टर्मिनल पे ग्रीन लगा दिए और एक रेड। ये दोनों का पॉजिटिव वाले लगे इस पे और ये दोनों नेगेटिव आपका है। ये देख लो, आप इस तरीके से देख के ही बनाएँगे ना तो आपका बन जाए। अब मैंने दोनों ये नेगेटिव को एक साथ कनेक्ट कर दिया है और उसमें वन के का रेजिस्टेंस लगा के मैं ये मिडिल वाली पॉइंट पे जहाँ से फोर सेवेंटी ओम्स की थी और इसमें इन दोनों में कनेक्ट कर दिया है। अब देख लो, ठीक। अब मैं आगे देखिए क्या कर रहा हूँ। अब देखो मैंने क्या किया, एक टेन वोल्ट के जीनर डायोड लिए है, उसका पॉजिटिव मैंने इस ग्रीन वाली पॉजिटिव पे लगाया है और इसके जो नेगेटिव पे मैंने एक येलो एलईडी लगा दी है, इसका येलो की पॉजिटिव, और नेगेटिव से मैंने एक वन के का रेजिस्टेंस और लिया है और इसको इस वन के वाली रेजिस्टेंस से जो इधर से ये सारा मैं एक साथ कनेक्ट कर दिया। अब देख लो, आप ऐसे देख लीजिएगा, ऐसे ही मैं स्क्रीनशॉट कर लोगे तो आप यहाँ पे देखिए ये वाला जो एक पॉइंट है ये पॉजिटिव इन हो गया और ये यहाँ पे जो मैंने डायोड लगाया था उसका ये नेगेटिव इन हो गया। तो आप कम से कम पंद्रह वोल्ट चौदह वोल्ट जो भी आप दे रहे हैं यहाँ से इन होगा और आउट जो बैटरी पे चार्ज लगेगी वो यहाँ से लगेगी। ये देखिए ये पॉजिटिव पिन है, जो ग्रीन वाला जो एलईडी लगी है उस पर एक पिन आई है पॉजिटिव, और ये जो डायोड के इस साइड वाले जो नेगेटिव है उस पर लगेगा। ये आपका बैटरी पे लगेगा। तो इस तरीके से ये है, आप इसका वो देख लीजिए, ये देख लीजिए पूरा, ये पूरा फुल कनेक्शन आपको दिख रहा है। इसी तरीके से आप बना लो। ये अब मैं इसे चेक करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये मैंने ऑन कर दिया है, ये मैंने अपने मल्टीमीटर पे लगाई है, फोर पॉइंट नाइन नाइन है। तो जैसे यहाँ पे भी देखिए फोर पॉइंट टू है, तो ये जा रहा है, तो ये ग्रीन जली हुई है। अब जब मैं जैसे जैसे धीरे धीरे इसको पावर बढ़ाऊँगा तो ये देखिए फाइव पॉइंट सिक्स सेवन ये चार्जिंग हो रही है, समझ लीजिए। ये देखिए, ये जैसे आपको थर्टीन फोर्टीन पे जैसे गया वैसे ये फुल चार्ज हो गए। ये अपना, ये देखिए रेड हो गया, मतलब ये अपना फोर्टीन हो गए, ये फुल चार्ज हो गया। तो इस तरीके से ये काम करेगा। ठीक, फोर्टीन पे जैसे आएगा ऑटो कट हो जाएगा। Thank you. इसे मैंने एक बैटरी कनेक्ट किया और ये तो ये हमारा देखिए रेड साइन आ रही है, मतलब ये ऑटो कट भी हो गया, फुल चार्ज भी है। और ये मैं फोर्टीन पॉइंट समथिंग चार्ज कर रहा हूँ, तो ये हमारा बैटरी भी चार्ज हो गया।